अस्सलामुअलैकुम, आज हम बना रहे हैं Turkish style chicken kebab platter. तो चलें स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एक बाउल में दो खाने के चम्मच दही ऐड करेंगे। आपने मेजरमेंट्स को बहुत ध्यान से देखना है। केचप ऐड करेंगे दो चम्मच, लहसुन का पेस्ट एक चम्मच, हाफ़ टी स्पून दालचीनी का पाउडर, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। नमक मैंने एक चम्मच डाला है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। Chilli powder half teaspoon, olive oil एक चम्मच, सिरका एक चम्मच और हाफ़ लेमन का जूस। टर्किश खाने इतने ज़्यादा स्पाइसी नहीं होते, इसलिए हम इसमें कोई गरम मसाला, कोई तंदूरी पाउडर कुछ नहीं डालेंगे। अब यहाँ मैंने आधा किलो के करीब बोनलेस चिकन लिया है, जिसकी मैंने बहुत छोटी बोटियाँ नहीं करवाई, मीडियम साइज़ की बोटियाँ हैं और उनकी विड्थ जो है इतनी ज़्यादा नहीं है, मतलब इतनी मोटी नहीं है, ताकि अच्छे तरीके से वो गल जाएँ। चिकन को मसाले के साथ एटलीस्ट चार से पाँच घंटे के लिए मैरिनेट करना है। अगर ओवरनाइट करेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आएगा। इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसको हम स्क्यूअर्स पर या स्टिक्स पर कैसे लगाएंगे। आपने ध्यान से वीडियो को देखना है ताकि आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। तकरीबन इसको पाँच साढ़े पाँच घंटे के लिए मैरिनेट किया था। अब मैं इसको स्टिक्स पर लगाऊंगी, एक एक पीस लेकर इस तरीके से आपने उसको लंबाई के रुख लगाना है ताकि ये मोटा ना हो, और क्योंकि जब चिकन पकता है तो वो थोड़ा सा श्रिंक भी हो जाता है, फिर वो गलने में इसको प्रॉब्लम होगी। इन बोटियों की शेप नहीं है, उनको पहले ऐसी शेप देंगे और फिर स्टिक पर लगाएंगे। मैंने लकड़ी की स्टिक्स यूज़ की हैं, आप लोहे की सीखें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चिकन स्टिक्स पर लग गया है। अब यहाँ मैं चूल्हे पर एक ग्रिल रखूँगी। अगर आपके पास ग्रिल ना हो तो आप इस तरह का स्टैंड भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इजीली मिल जाता है। अब मेरे पास कुछ वेजिटेबल्स हैं जो कि मैं ग्रिल पर रखूँगी और उनको ग्रिल करूँगी। आंच आपने देख ली है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, मीडियम है। पैन में मैं थोड़ा सा ऑयल डालकर इसको ब्रश से ग्रीस कर दूंगी और इसमें हम अपने चिकन स्क्यूअर्स या स्टिक्स को रख देंगे और एक साइड से 10 मिनट तक मीडियम हीट पर पकाएंगे। दूसरी तरफ तकरीबन पाँच मिनट हो गए हैं और वेजिटेबल एक साइड से पक गई हैं, तो अब हम इनकी साइड्स चेंज कर देंगे। दस मिनट के बाद चिकन की साइड्स भी बदल देंगे और दूसरी साइड से भी दस मिनट तक मीडियम हीट पर पकाएंगे। आप देख सकते हैं कि मैं इसको पकाने के दौरान मुसलसल इसकी साइड्स चेंज करती रहूँगी ताकि चिकन किसी तरफ से भी कच्चा ना रह जाए। आपने भी बिल्कुल ऐसे ही करना है। आप इस रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप ऐसे ही फॉलो करेंगे तो ये बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही मज़े के कबाब बनेंगे। चिकन तकरीबन 80% तक पक गया है, तो अब हमारे पास जो मैरिनेशन बाउल में बची हुई थी ना, वो भी हम इसके ऊपर लगा देंगे। इससे बहुत ही अच्छी सी शाइन आएगी और चिकन बहुत जूसी बनेगा।
दो मिनट तक हम इसको और पकाएंगे और हमारे ज़बरदस्त से chicken kebab टर्किश स्टाइल में रेडी हो गए हैं। तो चलें अब इसको डिश आउट कर लेते हैं। प्लेटर में पहले हमने अपनी ग्रिल की हुई वेजिटेबल्स को सेट कर दिया है और इसके ऊपर हम अपने chicken kebab रख देंगे। इसका बहुत ही ज़बरदस्त कलर आया है और टेस्ट भी बहुत अच्छा है। ये बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं है लेकिन बहुत ही टेस्टफुल है। देखें कितना प्यारा और कितना ही खूबसूरत कलर आया है इसके ऊपर। अब हम इसको अपनी होममेड हुमस के साथ सर्व करेंगे। अगर आप हुमस की रेसिपी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, मैं आपके साथ रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।